नमस्कार दोस्तों और खलर सूपरस्टार के नए वीडियो में आपका स्वागत है आज हम जालेंगे एक खास इंसान के बारे में जिनके काम को हम सभी ने भुला दिया है इदियाज के सबसे प्रसिद्ध कलाकारों में से एक विंसन्ट वैंगॉफ एक डच पोस्ट इंपेशनिस्ट चितरकार थे जिनका काम आधूनिक कला की आधार शीलाओं में से एक बन गया अपने जीवन के दोरान काफी हद तक अग्यात सैथिश परस की आयू में आत्महत्या से उनके मृत्यू के बाद उनके काम को कुख्याती और ध्यान मिला विंसन वैंगॉफ को तो हम जानते हैं लेकिन जोहाना कौन थी ये केवल भाग्य के कारण नहीं था कि वैंगॉफ की प्रसिद्धी इतनी बरती गई इसका बरा कारण उनकी भावी जोहाना वैंगॉफ का पचार कारिय था उनकी शादी विंसन के भाई थियों से हुई थी और उनके मृत्यू के बाद उन्होंने अपना जीवन उनके काम पर व्यापक ध्यान आकरशित करने के लिए समर्पित कर दिया विंसन और अपने पती थीओ के मृतियु के कुछ महीने बाद उन्होंने भायों के बीच पत्र का अनुवाद करने के लिए अध़क प्रियास किया और विंसन के काम को दिखाने के लिए प्रदर्शनियों का आयोजन करने की मदद की जोहाना को किस बात ने प्रेडित किया? जोहाना अपने भाई को व्यापक दर्शकों तक लाने के थीयों के काम को आगे बराना चाहती थी और विंसन की कला का समर्थन करने में अपने पती की भूमिका पर भी प्रकाच डालना चाहती थी उन्होंने सत्रा साल की उम्र में एक डायरी रखी थी जो दोनों भाईयों और जोहाना के बीच संबन्दों के बारे में जानकारी का एक प्रमुक स्रोथ है और उनके काम को वे पैचान दिलाने के पती समर्थन को भी सपष्ट रूप से प्रदर्शित करती है जिसकी वे हकदार है उनकी भूमिका को बड़े पैमाने में क्यों भूला दिया गया है एक बार जब व्यापक दुनिया ने उनकी प्रदीवा का सराना करना शुरू कर दिया था तो अपने बेहनोई के काम को बरवा देने में जोहाना की भूमिका को काफी हद तक भूला दिया गया था कई मायरों में उसे अपनी ही सफलता के शिकार के रूप में देखा जा सकता है लेकिन इसमें कोई डाउट नहीं है कि जोहाना के वर्शों के समर्पन और करी मेहनत के बिना कला की दुनिया एक बहुत अलग जगा हुई थी विंसन का व्यापक प्रभाव आज भी महसूस किया जाता है और इसके लिए धन्यवाद देने के लिए हमारे पास एक अवसर उपेक्षित महिला है अगर आपको कुछ नया सीखनी को मिला तो वीडियो को सरूर लाइक करे और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करे शुक्रिया